नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Green Spoon Garden में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो tulsi का प्लांट होता है वो कितना अच्छा होता है सेहत के लिए और इसके अंदर कितने सारे औषधीय गुण होते हैं जो हमारी हेल्थ को कितना अच्छा रखते हैं। जैसे कि अभी आगे सर्दी आने वाले हैं एक से दो महीने बाद, और सर्दियों के अंदर जो भी बुखार होता है, जुकाम होता है या खांसी होती है, उसके अंदर tulsi के प्लांट को अगर चाय में या फिर दूध के अंदर मिक्स करके अच्छी तरह पकाकर पिया जाए तो जितने भी ये प्राइमरी बीमारी हैं ये सब ख़त्म हो जाती हैं। tulsi के प्लांट के अंदर इतने सारे ज़्यादा फ़ायदे होते हैं कि हम और आप इसके फ़ायदे को कहीं पर जानते ही नहीं हैं। हमें और आपको अगर थोड़ी भी सर्दी या जुकाम होती है तो हम डायरेक्ट डॉक्टर के पास चले जाते हैं, लेकिन हम लोग इसका यूज़ नहीं करते हैं। आज से पहले जब करीब करीब सौ साल पहले जब डॉक्टर्स इतने नहीं थे तो लोग गांव में इसी तरह की जो रेमेडीज़ होती थी, होम रेमेडीज़, उनका यूज़ करते थे, जिससे कि tulsi के प्लांट का यूज़ आज भी बहुत ज़्यादा होता है। tulsi के प्लांट जो है वो कई तरह से अलग-अलग कलर्स में और अलग-अलग वैरायटी में आते हैं। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले कि आप अगर tulsi के प्लांट घर पर उगाना चाहते हैं तो कैसे उगा सकते हैं और इसकी उगाने के बाद आफ्टर केयर क्या होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए, tulsi का प्लांट जो होता है, जैसे मैंने आपको बताया, ये एक सन लविंग प्लांट होता है और tulsi के प्लांट को सन काफ़ी ज़्यादा पसंद है। जहाँ पर इसको अच्छी धूप मिलती है वहाँ पर आप इसको रखिए। और tulsi के प्लांट जो है, जब भी ये ग्रो होता है तो इसको आप बारिश के टाइम पर ग्रो कीजिए या फिर फरवरी का जब मौसम आता है, जिसको ग्रोइंग सीजन बोलते हैं, उस टाइम पर आप ग्रो कीजिए। ज़्यादा जो नर्सरी वाले हैं वो उसको फरवरी के टाइम पर ही बीज से ग्रो करते हैं और आपको देते हैं। और tulsi के प्लांट जो है अलग-अलग वैरायटीज़ में, जैसे मैंने आपको बताया कि ये अवेलेबल होता है, तो उसके अंदर एक राम tulsi होती है, एक श्याम tulsi होती है जो कि काली tulsi होती है, उसके पत्ते थोड़े काले होते हैं। लेकिन ये रामा tulsi है, ये ग्रीन tulsi है। और ये सारी tulsi मैं आपको जो भी दिखा रहा हूँ अपनी इस वीडियो में, ये खुद ही ग्रो हुई है। जो कि एक मेरे पास मदर प्लांट था, वो भी करीब दो साल पहले खुद ही ग्रो हुआ था और उसके जो बीज आए थे उसके बीज इधर उधर फैल गए और उससे ये अब बारिश के मौसम में खुद ही ग्रो हुआ है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि बारिश के मौसम में खुद ही ग्रो हुआ है, तो इसका मतलब ये है कि इस प्लांट को बारिश का मौसम बहुत पसंद है। बारिश के मौसम में tulsi अपने पीक पर होती है ग्रो होने में और सबसे अच्छे ये बारिश के मौसम में ग्रो होती है। तो अगर आप इसको बारिश के मौसम में ग्रो करते हैं, सिर्फ जो उसके बीज होते हैं वो आप किसी भी सॉइल के अंदर ऐसे डाल दीजिए और डालने के बाद ये इतना अच्छा ग्रो होगा कि करीब करीब एक डेढ़ महीने के अंदर आपका प्लांट काफ़ी बुशी बन जाएगा और इसमें आपको कोई भी खाद डालने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे कि बारिश का मौसम आपको मालूम है कि प्लांट्स के लिए सबसे अच्छा मौसम होता है, और बारिश के मौसम में इनको फुल फुल नाइट्रोजन, फास्फोरस, सब कुछ जितने भी इंग्रेडिएंट्स एक प्लांट को चाहिए होते हैं, सारे के सारे प्रोटीन, मिनरल्स बारिश के पानी में इनको सब मिल जाते हैं सॉइल के थ्रू। तो ये सब चीज़ें थी एक tulsi के प्लांट की केयर के लिए, इसके कुछ ज़्यादा केयर नहीं करती, करनी पड़ती इस मौसम में। तो चलिए अब जानते हैं कि अगर आप इसको ग्रो करना चाहते हो तो कैसे ग्रो करनी है। ये देखिए, ये tulsi का प्लांट है, ये इसका फ्लावर है जो कि सूख चुका है। फ्लावर ये लाल लाल सा है, गुलाबी सा, और ये इसका फ्लावर है जो कि सूख कर इसने बीज बना दिए हैं। ये इसका कवर है, कवर के अंदर आपको बहुत छोटे छोटे इसके अंदर बीज मिलेंगे, उससे tulsi का प्लांट ग्रो हो जाता है। तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, इस बीज को लेना है और ऐसे ही डायरेक्ट ही इसको मिट्टी के अंदर डाल देना है। ये मैं आपको ग्रोइंग सीजन की बात बता रहा हूँ, जब आपका बारिश का मौसम है। अगर आपको अगर आप इसको फरवरी के टाइम पे ग्रो करेंगे तो उसका मेथड थोड़ा अलग होगा, उस टाइम पर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। तो आपको सिर्फ ये काम करना है और tulsi आपकी फटाफट से ग्रो हो जाएगी करीब करीब तीन से चार दिन के अंदर। और ग्रो होने के बाद आपको कुछ इस तरह की tulsi दिखाई देगी करीब एक हफ्ते के अंदर, इसमें कि चार या पाँच पत्ते आ जाएंगे। उसके कुछ दो या तीन दिन के बाद इसके पत्ते और बढ़ जाएंगे और tulsi ऊपर की तरफ बढ़ेगी, यानी कि जहाँ पर इसको सन मिलेगा, सूरज की रोशनी मिलेगी, ये वहाँ बढ़ेगी। और फिर कुछ दिनों के बाद, तीन से चार दिन के बाद tulsi आपकी करीब इतनी बड़ी हो जाएगी कि आप इसको उठाकर किसी भी बड़े पॉट के अंदर ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। ये एक चकोर ट्रे है, इसके अंदर मैंने छोटे जेट के बॉन्साई रखे हुए हैं, आपको शायद दिख भी रहे होंगे। इसके अंदर भी खुद ही ग्रो हो गए हैं, इनको मैंने ग्रो नहीं किया है, कहीं से इसके अंदर बीज आकर गिरा हवा से या कैसे भी, और ये ग्रो हो गए। इसके अंदर मेरे चार से पाँच प्लांट ग्रो हो गए और करीब करीब पंद्रह से बीस दिन के अंदर आपकी इतनी बड़ी tulsi का प्लांट हो जाएगा। ये देखिए जितना बड़ा ये प्लांट है। इस स्टेज पर आकर आप चाहे तो अपने tulsi के पत्तों को तोड़कर उसको चाय में यूज़ कर सकते हैं, दूध में यूज़ कर सकते हैं, उसको काढ़ा बनाकर आप पी सकते हैं। क्योंकि कोविड के टाइम पर हम लोगों ने काफ़ी देखा कि अदरक, tulsi और जितने भी मसाले थे इनका यूज़ काफ़ी हुआ और tulsi का यूज़ तो बहुत ज़्यादा हुआ। क्योंकि कोविड के टाइम पर मेरे घर पर मेरे घर पर भी काफ़ी लोग tulsi का प्लांट मांगने के लिए आए थे क्योंकि उनके पास नहीं था, तो वो लोग काढ़े का इसका यूज़ करते थे। ये जो दिख रहा है आपको ये क्राउन, ये इसके फ्लावर होते हैं और बड़े सुंदर फ्लावर होते हैं इसके। इसके फ्लावर को भी कुछ बीमारियों के लिए दवाई की तरह यूज़ किया जाता है। कुछ कैंसर के ऐसे डॉक्टर्स हैं जो कि tulsi के फ्लावर से कैंसर की दवाई भी बनाते हैं और आयुर्वेद में इसके बारे में शायद थोड़ा बहुत लिखा भी है क्योंकि मैंने सुना है किसी से। तो ये सब रेमेडीज़ हैं tulsi के प्लांट की। tulsi के प्लांट हमारे यहाँ पर काफ़ी पवित्र भी माना जाता है, इसकी पूजा भी की जाती है। तो किसी भी प्लांट की अगर हिंदू धर्म के अंदर अगर पूजा की जाती है तो उसका कुछ यही मतलब नहीं होता, उसका कुछ ना कुछ रीज़न है, कुछ ना कुछ उसके पीछे कारण होता है। तो tulsi का भी यही कारण है क्योंकि tulsi जो है वो हेल्थ के लिए बहुत अच्छी है, इसलिए लोग इसकी ज़्यादा पूजा करते हैं और ये आसपास का जो आपका वातावरण होता है इसको शुद्ध बनाती है। तो आप जितने ज़्यादा tulsi के प्लांट लगा सकते हैं आप उतने ज़्यादा प्लांट लगाइए। ये हवा को भी काफ़ी ज़्यादा प्योर करते हैं और इसीलिए हिंदू धर्म के अंदर इसको एक देवी के रूप में माना गया, लोग इसकी पूजा करते हैं और हर तरह से tulsi जो है वो पूजनीय प्लांट है हमारे लिए। और क्योंकि इसके हेल्थ बेनिफिट बहुत सारे होते हैं इसलिए ये कारण है। जो हमारे जो हमारे बड़े बुज़ुर्ग हैं उन लोगों ने जो ये सब चीज़ें बनाई हैं इसका कारण ऐसे नहीं है, कुछ ना कुछ हर चीज़ के पीछे लॉजिक होता है और tulsi के पीछे यही लॉजिक है कि हम tulsi के प्लांट को ज़्यादा ना काटें, इसको बर्बाद ना करें, इसको ना फेंकें। तो इसलिए लोगों ने इनको देवी की तरह पूजना शुरू कर दिया है और पहले से के ज़माने से ये चीज़ होती आ रही है और जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। तो आप आप भी tulsi का प्लांट इसी तरह से ग्रो कर सकते हैं इस सीज़न में। और ये देखिए, ये है वो मदर प्लांट जिसके बीजों से ये सारे प्लांट खुद ही ग्रो हुए हैं। ये ऊपर से थोड़ा सूख गया है बट ये अभी भी हेल्थी प्लांट है, क्योंकि एक स्टेज के आने के बाद tulsi के जो पत्ते होते हैं वो धीरे धीरे छोटे होने लगते हैं और tulsi का रूप इस तरह से हो जाता है। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.